हाँ जी, आपने थंबनेल में बिल्कुल सही पढ़ा है कि हाउसवाइफ्स के पास भी income tax की तरफ से नोटिस क्यों आते हैं, और ये बहुत कॉमन मतलब प्रॉब्लम है कि अक्सर ये चीज़ देखने में आता है कि अगर एक पर्सन है ना, मतलब फैमिली में एक मेंबर है, फॉर एग्जांपल आप हैं, ठीक है, आ, आप जो वर्क कर रहे हो, आपकी अपनी आई, आपका अपना बिजनेस है, आपकी अपनी आईटीआर जाती है, तो वहाँ ठीक है। अब प्रॉब्लम कहाँ आती है कि फॉर एग्जांपल आपके फैमिली में आपकी मदर हैं या आपकी WIFE हैं, ठीक है, आप मैरिड हैं, आपकी WIFE है, तो उनकी आप आईटीआर भी फाइल नहीं करते हो, तब भी गवर्नमेंट की तरफ से क्या आ जाता है, नोटिस आ जाता है कि आपकी इनकम बहुत ज़्यादा है, और आप कह रहे हो कि वो तो HouseWife है भाई, वो तो कुछ काम कर ही नहीं रही है, तो ये नोटिस का क्या मतलब है? ऐसे कौन से केसेस हैं? यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होती है कि अवेयरनेस नहीं है, नॉलेज नहीं है, लोगों को ये नहीं पता होता है कि भाई किस केस में ऐसे में नोटिस आ सकते हैं, तो वो गलती कर बैठते हैं, जो कि मैं अभी आपको समझाऊंगा कि क्या मिस्टेक हो जाती है, और उस मिस्टेक के कारण वो नोटिस आ जाता है, और नोटिस का फिर रिप्लाई करते रहो, वहाँ पे सीए हायर करो, वो एक काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। और अगर आप टैक्स कंसल्टेंट हो, आप मतलब क्लाइंट्स का टैक्स गाइड करते हो, तो ये इन्फॉर्मेशन भी आपको पता होनी चाहिए जो अभी मैं बताऊंगा, सो that कि आप उनको सही से इस चीज़ के ऊपर गाइड कर पाओ अपने क्लाइंट्स को, और वो ये मिस्टेक ना करें। अब सब जो मैंने स्टार्टिंग में कहा कि फैमिली में अभी जस्ट एक एग्जांपल लेके चलते हैं, एक तो आप हैं, ठीक है, ये आप हैं, आप अपनी क्या करते हैं, आईटीआर प्रॉपरली फाइल करते हैं, जिसमें आप अपनी इनकम शो करते हैं, और उस पर अगर टैक्स आता है तो टैक्स पे करते हैं, और अगर टैक्स नहीं बनता है, जो कि <laughs> मैक्सिमम इंडिया में यही चीज़ है कि लोग टैक्स दिखाते ही नहीं है या होता ही नहीं है, तो आप विदाउट टैक्स अपनी आईटीआर फाइल कर देते हो। इंडिया में मैक्सिमम आईटीआर नॉन टैक्सेबल में ही फाइल होती है आज भी। तो ये एक पार्ट हो गया। और अगर बाय चांस मैं कह रहा हूँ कि कभी भी आपके ऊपर नोटिस आ जाता है, आपके पास नोटिस आता है, तो आपको समझ में आता है कि भाई ठीक है, मेरी कोई इनकम थी, मेरे ने आ, कुछ इनकम से दिखाने से रह गया होगा या कुछ गलत हो गया होगा जिसके कारण से नोटिस आया है। आप उस चीज़ को समझ के ही किसी सीए की हेल्प लेके या टैक्स कंसल्टेंट की हेल्प लेके आप उसका, या अपने आप से आपको नॉलेज है तो आप उसका रिप्लाई कर देते हो। बट प्रॉब्लम क्या है कि सेकंड एग्जांपल जो मैं ले रहा था कि आपकी एक WIFE है, ठीक है, आपके WIFE के नेम पे अभी आप कुछ भी इनकम, मतलब वो कुछ भी इनकम नहीं करती है, HouseWife है, और आप उनकी आईटीआर भी फाइल नहीं करते हो, या आईटीआर फाइल करते हो तो नॉर्मली आप उनकी कैसे नील की रिटर्न फाइल कर देते हो कि ठीक है, आ, उनका अपना रिटर्न फाइल कर दी, क्योंकि आईटीआर फाइल करने के काफ़ी बेनिफिट होते हैं, और आपने उनका अपना नील का शो करा कि उनकी कोई इनकम नहीं है और आपने रिटर्न फाइल कर दी। बट उनके पास नोटिस आ गया एक एग्जाम्पल के बेस पे कि उनके पास इनकम उसमें शो कर रही थी सिक्स लाख रुपीस।
सिक्स लैक्स रुपीज। अब गवर्नमेंट कह रही है कि आपकी WIFE के अकाउंट में सिक्स लैक्स रुपीज की इनकम शो कर रहा है, ये आपने आईटीआर क्यों फाइल नहीं करी, आपको लायबल थे, और सिक्स लाख के ऊपर जो भी आपका टैक्स बनता है, income tax जो भी बनता है, आप उसको आज मुझे पे करो with interest plus with penalty, कि मुझे उसके ऊपर जो भी चार्जेस बनते हैं, टैक्स भी पे करो, इंटरेस्ट भी पे करो और पेनल्टी भी पे करो, आपने टैक्स रिटर्न नहीं फाइल करी उन सब चीज़ों की। तो यहाँ पे मेन मिस्टेक रहती है कि जो आपने क्या करा होगा, आपने अपने पास से, अपने अकाउंट से कुछ फंड्स अपनी WIFE के अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए। अब जब ऐसा होता है ना, आपको शायद पता हो या नहीं पता हो, तो ये अगर ब्लड रिलेशन में ट्रांसफर हो रहे हैं तो ये नॉर्मली गिफ्ट की कैटेगरी में आ जाता है और इसके ऊपर नो टैक्स, मतलब इसके ऊपर टैक्स नहीं लगता। अब आप कहोगे कि सर अभी तो आप कह रहे हो कि उसमें फिर मेरे पास नोटिस क्यों आ गया कि गवर्नमेंट का जब इस पर टैक्स नहीं लगता है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि आपने इसको ट्रांसफर तो कर दिया अपनी WIFE के नाम पे, बट इस चीज को कहीं पे रिफ्लेक्ट नहीं करा। मैं बहुत सारे रीजंस में से एक रीजन बता रहा हूँ, अभी एक और रीजन इसके बाद बताता हूँ आपको। आपने उसको कहीं पे शो नहीं करा क्योंकि आपने अपनी WIFE की आईटीआर फाइल नहीं करी, उसमें गिफ्ट की डिटेल नहीं दी, या फिर आपको आइडिया ही नहीं था, आपने डिपॉजिट करे जा रहे हो करे जा रहे हो, काफी अमाउंट डिपॉजिट कर रहे हो। तो जब आप गिफ्ट सबमिट कर रहे हो तो सबसे पहले आपको बेटर होता है कि आप क्या करिए, गिफ्ट डीड बनवाइए उसकी, ठीक है, स्टैम्प पेपर पे बन जाती है, आप एक बार लोकली पता कर लीजिएगा किसी भी जो कंसल्टेंट है, टैक्स कंसल्टेंट, सीए, एडवोकेट्स, उनसे आप बात करना, वो आपको गिफ्ट डीड बना देंगे और उसमें कोई ज़्यादा चार्जेस नहीं आते। ये आप बना के रखिए। इस केस में क्या होगा, अगर आपके पास नोटिस आता भी है तो आपको सिंपल सा उस पर रिप्लाई करना है, किसी की हेल्प की भी ऐसी रिक्वायरमेंट नहीं है, अगर आप अपने आप से लॉग इन करके मैनेज कर सकते हैं, अदरवाइज हेल्प लोगे कंसल्टेंट की तो वो भी कर देंगे। आप ये स्टैंप उसको उनको वहाँ पे रिप्लाई में अपलोड करोगे, इसमें कोर्ट वगैरह का कुछ नहीं होता, ऑनलाइन रिप्लाई हो जाता है कि आप उसमें रिप्लाई करोगे कि ये मेरी क्या थी, ये आपकी अपनी जो अभी हमने ऊपर आप <laughs> बताया था आपकी इनकम है, ठीक है, ये आपकी इनकम थी जिसके ऊपर आप टैक्स फाइल कर चुके हो, और ये अब आपने अपनी WIFE को गिफ्ट करी थी, WIFE को, और इसके ऊपर आपने स्टैंप पे गिफ्ट डीड बनवा भी रखी, मतलब इसने आप, आपने क्या कर रखा है, इसके ऊपर गिफ्ट डीड बनवा भी रखी है, तो दैट्स टोटली ओके, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ आपको उसका रिप्लाई करना रहेगा। सेकंड प्रॉब्लम मैटर कहाँ पे आता है, सेकंड क्या होता है कि आपका एक अकाउंट है, ठीक है, आपका एक अकाउंट है, अब यहाँ ये जो अकाउंट है इसकी तो सारी डिटेल्स आती है, इस पर आपका जीएसटी भी मान के चलिए है, नहीं है तो भी एक ही बात है, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, आपका इस पर जीएसटी भी है। फिर यहाँ की आप जितना पैसा आता है उसके हिसाब से आपकी पूरी रिपोर्टिंग होती है, आपने आईटीआर में रजिस्ट्रेशन भी करा रखा है, आपको अपनी income tax return भी फाइल करनी पड़ती है। तो यहाँ पे आपके ऊपर क्या है कि मान के चलो अठारह परसेंट का आपका जीएसटी चला गया, तीस परसेंट का आपका आईटीआर के स्लैब में जा रहा है, तो ये आपके ऊपर टैक्स जा रहा है इतना ज़्यादा, ठीक। अब आपके माइंड में क्या है, आपने कहा कि मैं एक काम करता हूँ, अपनी WIFE के नाम पे ना ये कुछ पैसा क्लाइंट से मैं क्या करता हूँ, सीधा अपनी WIFE के अकाउंट में ले लेता हूँ। मान के चलो पाँच लाख, पाँच नहीं, इसको छह लाख कर लेते हैं, छह लाख रुपए आपने अपनी WIFE के अकाउंट में कर दिए। आज तक आपने उनकी आईटीआर फाइल नहीं करी। क्यों नहीं करी? आपने सोचा कि अरे आईटीआर फाइल नहीं करता हूँ, आईटीआर फाइल करूंगा तो फिर सारी डिटेल उनकी भी जाया करेगी, फिर प्रॉब्लम आएगी। आपने कहा आईटीआर में आज तक फाइल करी नहीं कभी, जब गवर्नमेंट को आज तक रजिस्ट्रेशन ही नहीं कराया आईटीआर का तो कोई दिक्कत ही नहीं है। सेकंड क्या हुआ, इनका भी कोई बिजनेस नहीं है तो जीएसटी भी बच गया, यानी कि आपने जी income tax भी बचा लिया और जीएसटी भी बचा लिया। बात समझ रहे हो, आपको सीधा सीधा इतना पैसा बच गया क्योंकि उनको जीएसटी की रिक्वायरमेंट आ नहीं रही थी और income tax की रिटर्न आप फाइल करते नहीं हो। हो गया, आपने कहा कि ठीक है, कौन पूछ रहा है। आप क्या हो गया है, सारी चीजें ऑटोमेटेड हो गई है, ठीक है। अगर आपको एआई के बारे में पता हो तो वहाँ पे मैक्सिमम मैक्सिमम चीजें अब रिफ्लेक्ट हो रही हैं और वो गवर्नमेंट ओवर द टाइम धीरे धीरे और ज़्यादा और ज़्यादा चीजें हैं। प्लस ये पैसा आपके अकाउंट में गया, अकाउंट से भी, बैंक अकाउंट से भी बहुत सारे, ऐसा जरूरी नहीं है कि हंड्रेड परसेंट आपके पास नोटिस आएगा, बट हाँ चांसेस बन सकती है। तो बैंक गवर्नमेंट की तरफ से क्या आएगा, आपके पास नोटिस आ सकता है। किस चीज़ का, आपसे रिप्लाई लेने के लिए शोकॉज नोटिस आ सकता है इन्फॉर्मेशन के लिए कि भाई आपकी WIFE के पास आएगा कि आपके अकाउंट में ये पैसा जमा हुआ, छह लाख रुपए हुए, ये सिक्स लाख रुपीस कहाँ से आए, इसका हमें सोर्स बताओ, ये आपकी इनकम है क्या? अगर आपकी इनकम है तो आप इसने अपनी आईटीआर क्यों नहीं फाइल करी, अब इसके ऊपर टैक्स दो, इसके ऊपर इंटरेस्ट दो, इसके ऊपर पेनल्टी दो। अगर ये आपकी इनकम नहीं है तो हमें उसकी क्लैरिटी दो। अब यहाँ पे आप फंस गए, क्यों? ये इनकम तो है भाई, अब ये पैसा किसी से क्लाइंट से आपने लिया था, यहाँ पे किसी क्लाइंट से आपने ये पैसा अकाउंट में लिया था, तो इनकम तो है। अब उसको आप ये भी नहीं कह सकते हो कि मैंने गिफ्ट कर दिया, पिछले वाले केस में तो आपका पैसा था, आपने गिफ्ट कर दिया था। क्यों भाई, अगर ये छह लाख रुपए आपके थे तो आपने उसके ऊपर जीएसटी और income tax क्यों नहीं फाइल किया, वो क्यों नहीं भरा? ये छह लाख रुपए तो जो थे आपने अपने पास तो दिखाया ही नहीं ना, क्योंकि आपने अपनी WIFE के नाम पे डायरेक्ट कर दिया। तो ये वहां पे प्रॉब्लम है। तो इन शॉर्ट मेरा आपको समझाने का पर्पस क्या था, क्या एक्सप्लेन मुझे करना है। पहली चीज, अगर आपने अपनी इनकम में शो किया, अपनी इनकम में शो कर रखा है आपने, उसको पूरा रिपोर्ट कर रखा है अपनी आईटीआर में, आप अपनी रिलेटिव को ब्लड रिलेशन में जो कर रहे हो, गिफ्ट कर रहे हो, रिलेटिव की डेफिनेशन गिफ्ट डीड के अंदर डिफाइंड है, उनमें क्लोज, बिल्कुल क्लोज आप सिंपली कह सकते हो, उनको गिफ्ट कर रहे हो तो मैं कहूँगा हमेशा इसका प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन करके रखो। गिफ्ट डीड बनवा सकते हो तो वो बेस्ट ऑप्शन है, गिफ्ट डीड बनवा लो। इसमें आपके पास डरने की कोई जरूरत नहीं है। कल को अगर बाई चांस किसी रीजन से कोई नोटिस आता भी है, आपको एक सिंपल रिप्लाई करना है। अरे अरे आपको क्या करना है, एक सिंपल रिप्लाई करना है कि हाँ ये मेरी इनकम थी, देखो मैं उसको अपनी आईटीआर में फाइल कर चुका हूँ, उसके ऊपर टैक्स नहीं बनता था तो मैंने नहीं दिया, और बनता था तो देखो मैंने टैक्स उसके ऊपर दे दिया, ये मैंने WIFE को दिया, और गिफ्ट देना कोई गुनाह नहीं है, इसके ऊपर टैक्स भी नहीं लगना था, तो ये ओके है, यहाँ पे ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर आप ये सोच रहे हो कि कुछ इनकम मैं अपने में ना दिखा के अपनी WIFE के नाम पे या MOTHER के नाम पे किसी भी रिलेटिव के नाम पे दिखा देता हूँ, वो बच जाएंगे, तो यहाँ पे चांसेस हैं कि कल को अगर नोटिस आ गया तो फिर आप फंसोगे, आपको टैक्स भी देना पड़ेगा, इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा, पेनल्टी भी देना पड़ेगा। तो इस चीज़ का मेथड से कोई बेनिफिट नहीं है। तो दोनों चीज़ों के बीच में मुझे आपको डिफरेंस क्लियर करना था। आपके माइंड में फिर भी कोई भी डाउट हो या कुछ भी इससे रिलेटेड आप और कोई इन्फॉर्मेशन चाहते हो, आप चाहते हो कि मैं वीडियो उस पर क्रिएट करूँ, आप मुझसे कमेंट बॉक्स पे पूछना, ठीक है। I will try my best कि मैं उसके ऊपर अगर पॉसिबल हुआ तो आपके लिए वीडियो बनाऊँ, और आप मुझे बताना वीडियो कैसी लगी, ये मुझे मोटिवेट करता है, ठीक है। तो it helps me a lot, मुझे अच्छा लगता है कि हाँ आपको हेल्पफुल हुआ है ये चीज़ें, तो फिर नई नई वीडियोस बनाने का आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मन करता है, ठीक है। बाकी आप पेड कोर्सेज करना चाहें तो प्ले स्टोर से CA Piyush Gupta के नाम से आपको ऐप मिल जाएगी, वो आप डाउनलोड करके वहाँ पर बहुत सारे फ्री कोर्स, मतलब लो कॉस्ट कोर्सेज हैं, दो तीन रुपए से शुरू हैं कोर्सेज और एडवांस कोर्सेज तक हैं, उन सारी चीज़ों को आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, और उनको सीख सकते हो। तब तक के लिए बाय बाय।